राम राम किसान भाइयों, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। भगवान से प्रार्थना करता हूं आप सभी लोग सदैव सुखी व संपन्न रहें। VP cow lover चैनल पर आप सभी अन्नदाताओं का दिल से स्वागत है। आज मैं पशुओं की एक नई बीमारी के विषय में चर्चा करने जा रहा हूं जिसका नाम है थिलेरिया। किसी भी टाइम हो सकती है, इसका कोई निश्चित समय नहीं होता है। ये पशुओं में कैसे फैलती है, क्यों फैलती है और इसका लक्षण क्या है, हम घरेलू तरीका से कैसे कर सकते हैं, ये सारी बात। मेरे प्यारे साथियों, यह बीमारी पशुओं में खासकर किलनी के द्वारा होती है, जिनको किलनी, चिचड़ी, चीचड़े इनके आदि के नाम से जानते हैं, इनके द्वारा फैलती है, जो खून चूसते हैं। खासकर एक बड़ी मक्खी होती है जिसको हम लोग डांस नाम से भी जानते हैं। अभी जैसे उसने एक पशु का खून चूसा, फिर दूसरे पशु के पास गया, तो इससे क्या होता है, एक पशु से दूसरे पशु में भी ये बीमारी फैल जाती है। तो सबसे हमें अपने पशु के पास में गंदगी नहीं रखनी है, चिचड़ी किलनी नहीं होने देनी है। इनका समय समय पर हमें ट्रीटमेंट का, तो उसके लक्षण क्या होते हैं, उसकी पहचान क्या होती है, देखते हैं। पशुओं की बॉडी का टेम्परेचर एकदम बढ़ जाता है, पशु हाँफने लगता है और गाय भैंस जो होती है वो एकदम पतला गोबर करने लगती है। आंखों से, नाक से और मुंह से लार जैसी टपकने लगती है। आंखों से पानी आता है, नाक से लार टपकती है और मुंह से भी लार टपकती है। कभी-कभी पशु जो है हाँफने लगता है। हम चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। लोग सफेद आग की जड़ का 100 ग्राम पाउडर चाहिए, मोरिंगा पाउडर 100 ग्राम, आंवला पाउडर 100 ग्राम, कंजी इस कंजी 100 ग्राम, अम्बा हल्दी इसका पाउडर 100 ग्राम। पाउडर हमें इंक्लूड कर लेना है। ये 500 ग्राम पाउडर हो चुका है। इसकी 10 50-50 ग्राम की एक खुराक 50 ग्राम की सुबह और 10 ग्राम की शाम को।